हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए One Step Towards Freedom के लेटेस्ट एपिसोड को लेकर आ गया हूं। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये एपिसोड पसंद आएगा, तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आप लोगों का बिना कोई टाइम जाए किए चलते हैं इस एपिसोड की तरफ। तो इस एपिसोड की भी शुरुआत बिल्कुल उसी सीन से होती है जहाँ पर हम लोगों का लास्ट एपिसोड खत्म हुआ था। जिन इस छोटी लड़की को बोलता है, अगर तुम्हें विनम वर्ल्ड को दोबारा से ठीक करना है तो इसके लिए तुम्हें अपने फॉरबिडन बॉडी को अपेयर करना होगा और, और जिया बाई की पावर को एब्जॉर्ब करना होगा, जिसकी वजह से तुम्हारी पावर बहुत ही ज्यादा बढ़ जाएगी। लेकिन इस चीज में तुम लोगों को बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम होने वाला है। इस पर ये छोटी लड़की बोलती है, मैं ऐसा करने के लिए राजी हूँ क्योंकि यह जगह मेरा घर है और चाहे इस चीज में मुझे कितनी भी ज्यादा तकलीफ क्यों ना हो, मैं इस काम को करने के लिए तैयार हूँ। इस पर जिन बोलता है, तुम यहाँ से जाओ, मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा, चाहे तुम्हारे ऊपर कितना भी बड़ा खतरा क्यों ना आ जाए। इस बात को सुनने के बाद ये छोटी लड़की जिन और इस लड़की से थोड़ी दूर चली जाती है और ये अपने स्टिक की मदद से यहाँ पर एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल फॉर्मेशन को एक्टिवेट कर देती है, जो कि आप लोग देख ही सकते हो, जिसकी वजह से ये लड़की और जिया बाई हवा में फ्लाई करने लगते हैं और एक ककून के अंदर में पैक हो जाते हैं। इस चीज को देखकर जिन और ये लड़की भी थोड़ी सी शॉक होती है, लेकिन तभी हम लोगों को आसमान का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर अचानक से मौसम बहुत ही ज्यादा खराब होने लगता है और यहाँ पर रेड कलर की एनर्जी चारों तरफ फैल जाती है और उसके अंदर से एक लाइट निकलती है, जिसके अंदर से यहाँ पर तीन बहुत ही ज्यादा पावरफुल पावरफुल डीमन आते हैं और वो लोग यहाँ पर अपनी एनर्जी को रिलीज करते हैं, जिसकी वजह से जिन और उसकी साथी को बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम होने लगती है और जिन यहाँ तक कि अपने आर्मर को भी अपेयर कर लेता है। इन तीनों डीमन को देखने के बाद यह लड़की बोलती है, ये लोग तो डार्क स्पिरिट वर्ल्ड से यहाँ पर आए हैं और इनमें से एक तो एशियन गॉड है। ये लड़की ये सब बोल ही रही होती है, लेकिन तभी ये डीमन लोग आपस में बात करने लगते हैं कि हम लोगों को किसी तरह करके भी इस लड़की को इस चीज को करने से रोकना होगा। और वो लोग यह बोलने के बाद अपने बहुत सारे स्केलेटन से इस फॉर्मेशन के ऊपर हमला कर देते हैं, लेकिन जिन यहाँ पर टाइम रहते ही अपने ब्लैक होल को अपेयर कर लेता है और उसके अंदर में इन सभी को एब्जॉर्ब कर लेता है और कुछ देर मेहनत करने के बाद इन डीमन लोगों के अटैक को इन्हीं डीमन लोगों के ऊपर फेंक देता है, जिसकी वजह से अब ये अटैक और भी ज्यादा पावरफुल हो गया होता है और वो पूरी स्पीड के साथ में इन डीमन लोगों को मारने के लिए जा रहा होता है। लेकिन तभी यह डीमन अपने सामने एक सील्ड बना लेता है, जिसकी वजह से यह अटैक इसमें लग जाता है और वो डिस्ट्रॉय हो जाता है। इस चीज को देखने के बाद जिन इस लड़की को यहीं पर रहने के लिए बोलता है और वह खुद इन लोगों के साथ फाइट करने के लिए चला जाता है। और जिन इनमें से एक डीमन को बोलता है, तुम तो ये यू हो जो कि जियानमू वर्ल्ड का एशियन एम्परर है, लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि तुमने इस वर्ल्ड के ऊपर हमला क्यों किया है। इस पर ये एयू नाम का डीमन जिन को बोलता है, तुम ये जानने के लायक नहीं हो और तुम मेरे रास्ते से हट जाओ वरना तुम भी मारे जाओगे, क्योंकि तुम जैसे चींटियां मेरे सामने कभी भी नहीं टिक पाएंगे। ये यू ये सब बोल ही रहा होता है, लेकिन तभी हम लोगों को इस फॉर्मेशन को दिखाया जाता है जिसके अंदर से बहुत ही अमाउंट में एनर्जी निकलने लगती है। इस चीज को देखकर यह डीमन अपने साथियों को बोलता है, हम लोगों को किसी तरह करके भी इस लड़की को इस चीज में कामयाब होने नहीं देना है। इस बात को सुनने के बाद ये दोनों डीमन अपनी जगह से डिसअपेयर हो जाते हैं और एक जगह पर अपेयर हो जाते हैं। इस चीज को देखकर ये लड़की इन लोगों के ऊपर हमला करने के लिए चली जाती है और जिन भी यहाँ पर फाइट करने के लिए अपने स्वॉर्ड को समन कर लेता है। इस चीज को देखने के बाद यह डीमन बोलता है, तुम्हें क्या लगता है कि तुम मेरे साथ फाइट करने के लिए वर्दी हो? और क्या तुम्हें पता नहीं है कि वुनिम वर्ल्ड की जितनी भी ज्यादा स्पिरिचुअल पावर है वो सभी अभी बंजर हो गई है, इसलिए तुम यहाँ पर अपनी एरी चोटी का ही जोर क्यों नहीं लगा दो, तुम मुझे कभी भी हरा नहीं पाओगे।
इस पर जिन बोलता है, ये सब बातें तुम करना बंद करो और फाइट करना शुरू करो। इस पर इस डीमन को भी गुस्सा आ जाता है और वो अपने पावर का यहाँ पर यूज़ करने लगता है, जिसकी वजह से यहाँ पर एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल फॉर्मेशन क्रिएट हो जाता है और उसके अंदर में बहुत सारे खोपड़ी घूम रहे होते हैं। इस चीज़ को देखकर डिंगुन जिनको बोलती है, यह फॉर्मेशन बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, इसलिए तुम्हें इसके साथ सावधानी से फाइट करना होगा, नहीं तो इस चीज़ में तुम्हारी जान भी जा सकती है। डिंगुन जिनको ये सब समझा ही रहे होते हैं, लेकिन तभी यह डीमन अपने स्केलेटन से जिनके ऊपर हमला कर देता है, जिससे बचने के लिए जिन भागने लगता है और जिनको जैसे ही मौका मिलता है, वो अपने शॉट से एक अटैक करके इन सभी चीज़ों को डिस्ट्रॉय कर देता है। लेकिन तभी हम लोगों को इस लड़की को दिखाया जाता है, जो कि अपने स्पिरिचुअल बर्ड को यहाँ पर अपेयर कर लेती है और उससे इन लोगों के ऊपर हमला कर देती है। इस चीज़ को देखकर ये दोनों डीमन भी अपने अपने अटैक से इस लड़की के ऊपर हमला कर देते हैं, लेकिन ये लड़की बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होती है और वो अपनी पावर को और भी ज़्यादा बढ़ाने लगती है, जिसकी वजह से इन लोगों के अटैक पीछे की ओर जाने लगते हैं। इस चीज़ को देखकर ये दोनों डीमन आपस में बात करने लगते हैं कि ये लड़की सच में बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और अगर ऐसा ही चलता रहा तो हम लोग इस फाइट को हार जाएँगे। लेकिन तभी एक स्केलेटन आकर इस बर्ड को हिट करता है, जिसकी वजह से यह चीज़ यहीं पर डिस्ट्रॉय हो जाती है और इसकी वजह से यह लड़की दूर जाकर गिरती है। इसके बाद ये दोनों डीमन भी इस लड़की के पास आ जाते हैं और वो इसकी तारीफ़ करते हुए बोलते हैं, तुम्हारी पावर सच में बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, लेकिन अब तुम हम लोगों के हाथों से मारे जाओगे। और वो लोग यह बोलने के बाद आगे की ओर बढ़ने लगते हैं, लेकिन तभी वो लोग एक फॉर्मेशन में फंस जाते हैं। इस चीज़ से बचने के लिए वो लोग फ्लाई कर ऊपर आ जाते हैं। तभी हम लोगों को एक लेडी को दिखाया जाता है, जो कि इन लोगों को बोलती है, तुम लोगों को किसने क्या की, यह अकेली है? और ये लेडी जो यहाँ पर आई है, वो और कोई नहीं, फेरी क्वीन है, जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। और फेरी क्वीन को यहाँ पर देखने के बाद ये लड़की भी बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है और साथ ही जिन भी इसे देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है और वो बोलता है, जुयान, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? इस पर जुयान बोलती है कि मैं यहाँ से गुजर रही थी और रास्ते में मैंने तुम लोगों को देख लिया, इसलिए मैं तुम लोगों की मदद करने के लिए आ गई। जुयान ये सब बोल ही रही होती है, लेकिन तभी हम लोगों को जिन के बाकी साथियों को भी दिखाया जाता है, जो कि इस जगह पर आ जाते हैं। इन लोगों को देखने के बाद जिन भी बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है और वो बोलता है, तुम लोग अपने सबसे ज़्यादा पावरफुल फॉर्मेशन को यहाँ पर एक्टिवेट करो। इस बात को सुनने के बाद ये सभी लोग भी अपने अपने काम में लग जाते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल फॉर्मेशन क्रिएट होता है और उसके अंदर से एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल स्वॉर्ड बाहर निकलने लगती है। इस चीज़ को देखकर यह डीमन भी अपने एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल फॉर्मेशन को क्रिएट कर लेता है, जिसके अंदर में बहुत सारे स्केलेटन होते हैं। लेकिन तभी जिन अपने इस फॉर्मेशन के स्वॉर्ड से इस डीमन के ऊपर हमला कर देता है, जिसकी वजह से यह डीमन भी अपने स्केलेटन से जिन के इस अटैक के ऊपर हमला कर देता है। लेकिन जिन का अटैक ज़्यादा पावरफुल होता है, जिसकी वजह से वह इन सभी को डिस्ट्रॉय करते हुए इस डीमन की तरफ़ आगे बढ़ने लगता है। इस चीज़ को देखकर यह डीमन भी थोड़ा सा शौक होता है और वो अपने आसपास में एक प्रोटेक्टिव बैरियर बना लेता है, जिसकी वजह से ये स्वॉर्ड सीधे आकर इस बैरियर से टकराती है। लेकिन इस डीमन को अभी भी इस स्वॉर्ड को रोकने में प्रॉब्लम हो रही होती है और वो बोलता है, सच में ये लोग बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हैं, लेकिन ये लोग मेरे सामने टिक नहीं पाएँगे। और वो ये बोलकर इस स्वॉर्ड को पकड़ लेता है और वो एक ही झटके में इस स्वॉर्ड को यहाँ पर तोड़ देता है, जिसकी वजह से यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा ब्लास्ट होता है और इस चीज़ के चपेट में यहाँ पर जिन और उसके साथी लोग भी आ जाते हैं, जिसकी वजह से वो लोग दूर जाकर गिरते हैं। लेकिन तभी हम लोगों को फेरी जुइयान को दिखाया जाता है, जो कि इन लोगों के साथ फाइट कर रही होती है और वो इन लोगों की ऐसी हालत को देखकर थोड़ी सी डर जाती है। लेकिन तभी यह डीमन जिन को बोलता है, सच में तुम्हारे पास बहुत ही ज़्यादा पावर है और मुझे तुमसे अब थोड़ा सा डर लग रहा है, क्योंकि सच में तुम पावरफुल हो। इस पर जिन बोलता है, तुम यहाँ पर अपनी बकवास बातों को बढ़ना बंद करो, नहीं तो मैं तुम्हें मार डालूँगा। और वो ये बोलकर अपने शॉट से एक स्लैश अटैक इसके ऊपर कर देता है।
इस अटैक को देखने के बाद यह डीमन तो पहले तो शांत रहता है और इसे जैसे ही मौका मिलता है वो अपने पंच से इस अटैक के ऊपर हमला कर देता है, जिसकी वजह से इन दोनों के अटैक आपस में टकराते हैं और ग्राउंड में चारों तरफ़ एनर्जी फैल जाती है। इस चीज़ को देखकर सभी लोग बहुत ही ज़्यादा शौक हो रहे होते हैं, क्योंकि इन लोगों को खड़े होने में भी प्रॉब्लम हो रही होती है। जिन और इस डीमन की यहाँ पर फाइट चल ही रही होती है, लेकिन तभी हम लोगों को इस ककून को दिखाया जाता है, जिसमें कुछ हलचल होने लगती है और कुछ ही देर में इस ककून में एक ब्लास्ट होता है। इस चीज़ को देखकर कुछ लोग आपस में बात करने लगते हैं कि यह छोटी लड़की फाइनली अपने इस प्रोसेस को कंप्लीट कर ली है, लेकिन तभी हम लोगों को इस छोटी लड़की और जियाबाई को दिखाया जाता है, जो कि इन दोनों डीमन के ऊपर हमला कर देते हैं, जिसकी वजह से वो लोग यहीं पर मारे जाते हैं। और ये लड़की बहुत ही स्पीड के साथ में जिनकी तरफ़ बढ़ने लगती है और वो कुछ ही देर में जिनके पास पहुँच भी जाती है। तभी हम लोगों को इस लड़की को दिखाया जाता है, जो कि इवॉल्व हो गई होती है और वो दिखने से बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत भी लग रही होती है। और इस लड़की के साथ में जियाबाई भी इवॉल्व हो गई होती है, जो कि आप लोग देख ही सकते हो। इसके बाद हम लोगों को इस डीमन को दिखाया जाता है, जिसे यह अटैक लग गया होता है, जिसकी वजह से वह यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इंजर्ड हो जाता है और वो इस लड़की को बोलता है, तुम इतनी जल्दी कैसे रिकवर हो सकती हो? इस पर ये लड़की बोलती है, तुम तो एशियन एम्पर रेलम में हो, इसलिए मैं अब तुम्हें बहुत ही आसानी के साथ में तरपा तरपा कर मारने वाली हूँ। और ये बोलकर अपने एक अटैक को यहाँ पर क्रिएट करने लगती है, जिसकी वजह से उसके चारों तरफ़ बहुत ही हैवी अमाउंट में स्पिरिचुअल एनर्जी घूमने लगती है। इस चीज़ को देखकर ये डीमन अपनी जान को बचाकर यहाँ से भागने लगता है, लेकिन तब तक इस लड़की ने इस अटैक को क्रिएट कर लिया होता है, जिसकी वजह से उसके आसपास में बहुत ही हैवी अमाउंट में स्पिरिचुअल एनर्जी आ गई होती है और वह इस चीज़ से इस डीमन के ऊपर हमला कर देती है, जिसकी वजह से जैसे यह डीमन इसके कॉन्टेक्ट में आता है वह भी यहाँ पर जलकर मारा जाता है। इस डीमन के मर जाने के बाद सभी लोग एक जगह पर इकट्ठा हो जाते हैं और जिनके साथी जिन को बोलते हैं, क्या तुम ठीक हो? जिस पर जिन बोलता है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तभी ये लड़की भी यहाँ पर आ जाती है और वो जिन को बोलती है, पिछली सभी बातें मुझे अभी भी याद है, इसलिए तुमने अब तक मेरे लिए जो कुछ भी किया है इन सब चीज़ों के लिए तुम्हारा शुक्रिया। और अगर जिन तुम मुझे चाहो तो नानजू नाम से अभी भी बुला सकते हो। इस पर जिन बोलता है, पास्ट में जो कुछ भी हुआ है उन सब बातों पर मिट्टी डालो, अभी तुम फ्यूचर में अपने इस वर्ल्ड को दोबारा से शुरू करो। इस पर ये लड़की भी मुस्कुरा देती है और वो अपने साथी को बोलती है, क्या तुम यहाँ पर मेरे साथ रहोगे? और इस लड़की के अब बोलने के साथ ही हम लोगों का ये एपिसोड हो जाता है खत्म। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को like. Thank you for watching.